हेलो प्यारे दर्शको, हमारे चैनल में आपका पुनह स्वागत है, आज का वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है, हमने अपने अगले गंतव्य के लिए ट्रेन लेने की योजना बनाई थी, लेकिन चीजें योजना के मुताबिक नहीं हुई, हमारी ट्रेन छूट गई और ह हमें अगली ट्रेन का इंतजार करना पड़ा, लेकिन परिशान होने के बजाए, हमने अपने समय का सदुप्योग करने और अलवर के खूबसूरत शहर को देखने का फैसला किया, जब हम शहर में घूम रहे थे, हमारी नजर शानदार अलवर महलों पर पड़ी, महलों की वा आश्चर्य जनक आंगन और दीवारों पर जटिल नकाशी बस लुभावनी थी, हम उस इस्थान के समरिद्ध इतिहास और संस्कृती से आश्चर्य चकित थे, हमने महलों की खोज में घंटों बिताए और हर पल को अपने कैमरों में कैद किया, प्राकृतिक रोश्नी और ख चतरी के नाम से फेमस है, यह एक दो मंजिला इमारत है, जिसे विनाय सिंह ने वर्ष 1815 में अलवर के शासक, महाराजा बखतावर सिंह और उनकी रानी, रानी मूसी की याद में बनवाया था, जिन्होंने सती अपने पती की चिता पर आत्मदाह कर लिया था, मूसी महारानी चतरी रानी मूसी की याद में बनाई गई एक कब्र है, जो अपने पती बखतावर सिंह की मृत्यू के बाद उनकी चिता पर सती हो गई थी। और सुन्दर चित्रों के साथ राजपूत और मुगल चैलियों का मिश्रण है, समाधी स्थल के पीछे बखतेश्वर महादेव नामक एक मंदिर है, जो बखतावर सिंह को समर्पित है, ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर 300 साल से अधिक पुराना है, अंत में हमारी ट्रेन छू में बदलना हमेशा महत्वपूर्ण होता है, हमें आशा है कि आपको हमारी यात्रा देखने और हमारे साथ अलवर महलों की सुन्दर्ता को देखने में आनन्द आया होगा, अधिक रोमांचक सामगरी के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भू मेरा मानना है कि जुनून हमेशा स्वाभाविक रूप से आना चाहिए, अगर मैं मुठी भर लोगों को भी प्रेरित कर सका, तो यह एक जीत है, अपने मनमोहक वीडियो के माध्यम से, हिस्टरी मिस्टरी ने अपने दर्शकों को मंत्र मुग्ध कर दिया है, और उन्हें सम प्ले हुए किलों को देखें, समझें और उनकी सम्रिद्ध विरासत को अपनाएं.